हेलो फ्रेंड्स, ये हमारी सिक्स्थ वीडियो है। इसमें हम लोग हिस्ट्री के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। आई होप आपको मेरी प्रीवियस वीडियोस भी पसंद आई होंगी। सो फर्स्ट क्वेश्चन इज़, लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किस भवन में किया गया था? तो इसका आंसर है सेंट जेम्स पैलेस में। दूसरा, भारत में मुसलमानों ने आधुनिकीकरण का कार्य किसने प्रारंभ किया था? तो किया था सर सैयद अहमद खान ने। भारत की स्वतंत्रता के समय महात्मा गांधी कांग्रेस के किस पद पर थे? तो उस समय कांग्रेस के सदस्य भी नहीं थे वह। सरदार वल्लभ भाई पटेल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य क्या रहा? देशी राज्यों का विलय। मुस्लिम लीग की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड मिंटो। यह कथन किसका है कि स्वाधीनता हमारा लक्ष्य है और हिंदुत्व हमारी यह आकांक्षा पूरी कर सकता है? यह कहा था अरविंदो घोष जी ने। मुस्लिम लीग के अधिवेशन में किस कांग्रेस नेता ने भाग लिया था? पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद सदा जीवित रहेगा? ये कहा था कराची अधिवेशन, जो कि 1931 में हुआ था। स्वाधीनता संग्राम के नेताओं में से कौन मिस्टर नैरो मेजोरिटी के नाम से जाना जाता था? दादा भाई नौरोजी। तिलक के देहावसान के अवसर पर किसने कहा था, मेरा सबसे मजबूत बचाव चला गया? तो यह महात्मा गांधी जी ने कहा था। नायक विद्रोह कहाँ हुआ था? बंगाल में। कुकी विद्रोह करने वाली कुकी जनजाति कहाँ की थी? मणिपुर की। किस विधेयक को भारतीय गुलाम विधेयक नंबर एक कहकर पुकारा गया? तो यह सार्वजनिक सुरक्षा विधेयक को भारतीय गुलामी विधेयक नंबर नंबर एक कहकर पुकारा गया। प्रखर राष्ट्रवादी अहरार आंदोलन किन प्रमुख नेताओं ने प्रारंभ किया? मौलाना मोहम्मद मोहम्मद अली, हकीम अजमल खां, मजहर उल हक ने किया था।
तेभागा कृषक आंदोलन किस प्रांत में हुआ था? तो ये बंगाल में हुआ था। अलीगढ़ आंदोलन के जन्मदाता कौन थे? सर सैयद अहमद खान। मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? 1940 में। 1908 में छः वर्ष की कारावास की सजा किस नेता को बताई थी? किस नेता को हुई थी? गंगाधर तिलक को नौ 1908 में छः वर्ष के कारावास की सजा सुनाई गई थी। महात्मा गांधी ने प्रथम नागरिक अवज्ञा आंदोलन किस घटना के पश्चात प्रारंभ किया था? तो उन्होंने रॉलेट एक्ट के पश्चात जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है कि शुरू किया था। लॉर्ड हार्डिंग पर किस क्रांतिका किस क्रांतिकारी ने बम फेंका था? तो फेंका था रास बिहारी बोस ने। प्रथम विश्व युद्ध में सैनिक विप्लव की तैयारी की सूचना अंग्रेज़ों को देने वाला देशद्रोही कौन था? वह कृपाल सिंह था। असहयोग आंदोलन का कार्य कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्पीकर, किस अधिवेशन में स्वीकार किया गया था? तो वह किया गया था कलकत्ता अधिवेशन में। तेरह मार्च 1940 को क्रांतिकारी उधम सिंह ने जलियांवाला बाग हत्याकांड से हत्याकांड से संबंधित किस अंग्रेज़ की हत्या की थी? तो उन्होंने की थी माइकल ओ डायर की। जब दिल्ली दरबार में महारानी विक्टोरिया को केसरे हिंद की उपाधि से सुशोभित किया गया था, उस समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड लिटन। भारत राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत का संविधान निर्माण करने की आधिकारिक मांग ब्रिटिश सरकार के समक्ष रखी, जिसे किस रूप में स्वीकार कर लिया गया? 1940 के अगस्त ऑफ़र के रूप में उसको स्वीकार कर लिया गया। विनोबा भावे ने भूदान आंदोलन कहाँ से शुरू किया था? बलगोंडा से। किस स्थान पर महात्मा गांधी ने अपना अंतिम उपवास किया? दिल्ली में। अखिल भारतीय राजनीति में गांधी जी का पहला साहसिक कदम क्या था? चंपारण आंदोलन। भारत की स्वाधीनता के समय क्या महात्मा गांधी कांग्रेस के सदस्य थे? नहीं, वे कांग्रेस के सदस्य नहीं थे उस समय। भारत मुसलमान सामान्य रूप से उग्रवादी आंदोलन की ओर आकर्षित क्यों नहीं हुए? उत्तर है, उग्रवादियों की हिंदू अतीत का राग अलापने की नीति के कारण। भारत के स्वतंत्र प्राप्ति के पश्चात किसने सुझाव दिया था कि अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? यह सुझाव महात्मा गांधी जी ने दिया था।
इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना किसके विरोध में की गई थी? नेहरू रिपोर्ट के विरोध में की गई थी। चंपारण संघर्ष के किन नेताओं ने प्रमुखतः महात्मा गांधी का साथ दिया था? तो यह दिया था राजेंद्र प्रसाद तथा अनुग्रह नारायण सिन्हा ने दिया, किया था। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता आंदोलन के क्रांतिकारी के क्रांतिकारी आतंकवादियों का पहला महत्वपूर्ण साहसिक कार्य बर्रा डकैती माना जाता है। यह स्थान कहाँ था? पूर्वी बंगाल में। कौन सा राज्य अंग्रेज़ों के लिए दुधारू गाय कहलाता था? तो वह कहलाता था अवध। अवध को दुधारू गाय की संज्ञा दी गई थी। दांडी जहाँ महात्मा गांधी ने अपनी दो मील की पैदल यात्रा समाप्त की थी, गुजरात के किस जनपद में है? भुज जनपद में है। ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को कौन सी उपाधि दी थी जिस, जिसे उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दिया था? केसरे हिंद की उपाधि गांधी जी को दी गई थी, जिसको उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दिया था। केसरे हिंद की उपाधि को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो, जिसको क्विट इंडिया भी कहा जाता है, प्रस्ताव किस अधिवेशन में तथा कब पारित किया? तो उन्होंने वर्धा अधिवेशन जो है 1942 में हुआ था, उसमें भारत छोड़ो को पारित किया। भारत सरकार अधिनियम 1935 को चार्टर ऑफ़ स्लेवरी किसने कहा? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। 1866 में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। 26 जुलाई 1876 को बंगाल में स्थापित इंडियन एसोसिएशन के प्रमुख सदस्य थे आनंद मोहन बोस तथा Surendra Nath Banerjee. Cabinet mission plan के अनुसार जुलाई उन्नीस में चुनाव किसका निर्माण करने के लिए हुए थे? संविधान सभा या कंस्टिट्यूएंट असेंबली बनाने के लिए किया गया था। 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? राजा राममोहन राय ने। 1856 में बाल गंगाधर तिलक का जन्म कहाँ हुआ था? रत्नागिरी, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है, वहाँ पर बाल गंगाधर जी का, तिलक जी का अठारह में जन्म हुआ था, जिनको लोकमान्य तिलक भी कहते हैं। अंग्रेज़ी साप्ताहिक न्यू इंडिया का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया था? विपिन चंद्रपाल। I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.